नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइस, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले एक बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट BenQ की तरफ से, जो है उनका portable projector एंड इसका मॉडल नंबर है GV30। गाइस, इसके अंदर है ना आपको बिल्ट इन बैटरी देखने मिलती है, जिसकी हेल्प से आप इजीली इसे कहाँ पे भी कैरी कर सकते हो। एंड उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने full fledged Android TV OS इसके अंदर प्रोवाइड किया है। तो इन शॉर्ट आप ऑन द गो टीवी को यहाँ पे इजीली कैरी कर सकते हो। 100 इंच तक आप इसमें प्रोजेक्ट कर सकते हो। एंड उसके अलावा यहाँ पे आपको 2.1 स्पीकर सेटअप भी देखने मिलता है, ऑटो फोकस टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की है, ऑटो कीस्टोन करेक्शन आपको देखने मिलता है। गाइस, ढेर सारे फीचर्स है, सारे फीचर्स जानेंगे इसी वीडियो में, तो हमारे साथ बने रहिए। एंड यस, हमारे चैनल पे ढेर सारा ऐसा टेक रिलेटेड कंटेंट आते ही रहता है, तो सी टू इट आप सब्सक्राइब हो फर्दर वीडियो अपडेट्स के लिए। सो गाइस, ये है BenQ GV30 का बॉक्स पैकेजिंग। काफी बड़ा एंड मैसिव बॉक्स आपको देखने मिलता है, जिसके ऊपर उन्होंने कुछ फीचर्स मेंशन किए जिन्हें हम आगे जाके वीडियो में चेकआउट करेंगे। सो गाइस, जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले वो एक्चुअल कैरिंग केस आपको देखने मिलेगी। एंड यस, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना यहाँ पे बहुत ही स्टर्डी निकल के आती है। आपको एक साइड हैंडल भी देखने मिलता है। तो जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने ढेर सारा पेपर वर्क प्रोवाइड किया है, जहाँ पे आपको यूजर मैनुअल्स है, वारंटी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी देखने मिलती है। एंड यस, उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने टीवी स्टिक माउंटिंग किट भी इसमें प्रोवाइड किए। एंड नीचे की तरफ यहाँ पे वो एक्चुअल Projector आपको देखने मिलता है। And guys, initial first impressions के तौर पे इतना ज़्यादा बल्कि ये Projector यहाँ पे फील नहीं हो रहा है। बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे बहुत ही सुपीरियर निकल के आती है। तो Projector को फिलहाल हम रखते हैं साइड में। एंड गाइज, यहाँ पे दूसरे कंपार्टमेंट में उन्होंने मैग्नेटिक बेस स्टैंड भी इसका प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है रिमोट कंट्रोल। गाइज, यहाँ पे ये ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल है, बहुत ही स्टर्डी बिल्ड के साथ आपको देखने मिलता है। एंड फिर यहाँ पे उन्होंने पावर चार्जिंग ब्रिक प्रोवाइड किया है 65 वॉट्स का। एंड यहाँ पे आपको एडिशनल चार्जिंग केबल्स भी इसकी देखने मिलते हैं। एंड गाइज, यहाँ पे फाइनली उन्होंने ट्रिपल ए बैटरीज भी प्रोवाइड किए रिमोट कंट्रोल के लिए। एंड गाइज, यहाँ पे जो दूसरा बॉक्स है ना वो आपको देखने मिलता है एंड्रॉयड टीवी स्टिक का, जिसके ऊपर उन्होंने ढेर सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है। एंड जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे बॉक्स के अंदर वो एक्चुअल टीवी स्टिक आपको देखने मिलते हैं, जिसके ऊपर उन्होंने BenQ की ब्रांडिंग प्रोवाइड की है। एंड यहाँ पे उन्होंने स्क्वायर में ब्रॉन्ज फिनिशिंग भी प्रोवाइड की है। एंड फाइनली यहाँ पे आपको उसका छोटा सा यूजर मैनुअल भी देखने मिलता है। सो गाइस, ये है वो एक्चुअल Projector. तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी को लेके। तो यहाँ पे कंप्लीटली व्हाइट कलर में आपको ये देखने मिलता है, जहाँ पे उन्होंने पॉलीकार्बोनेट बिल्ड इसमें प्रोवाइड किया है। यहाँ पे Projector के राइट एंड लेफ्ट साइड पे आपको मैश ग्रिल देखने मिलते हैं, जहाँ पे उन्होंने स्पीकर सेटअप प्रोवाइड किया है। एंड ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको एक लेदर स्ट्रैप भी देखने मिलता है, जिसके ऊपर आपको GV30 की ब्रांडिंग देखने मिलती है।
एंड यहाँ पे Projector के आगे की तरफ उन्होंने वो एक्चुअल प्रोजेक्शन एरिया भी प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे आपको एक बेस स्टैंड देखने मिलता है जो एक मैग्नेटिक बेस स्टैंड है। एंड इसकी हेल्प से आप Projector का एंगल यहाँ पे बहुत ही इजीली एडजस्ट कर सकते हो। तो जो Projector की बिल्ड क्वालिटी है ना, यहाँ पे बहुत ही स्टर्डी निकल के आती है। यहाँ पे वेट को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो 1.6 केजीज का इसका टोटल वेट यहाँ पे निकल के आता है। एंड पोर्ट्स की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे उन्होंने full size HDMI port, type C port provide किया है, जिसके अंदर आपको डिस्प्ले पोर्ट भी देखने मिलता है। प्लस यहाँ पे उन्होंने audio out and DC in भी प्रोवाइड किया है। बटन्स को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको पावर ऑन ऑफ का बटन देखने मिलता है, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन का बटन प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड ब्लूटूथ स्पीकर का भी बटन देखने मिलता है। तो गाइस यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी के साथ ही यहाँ पे आपको वर्सेटाइल कनेक्टिविटी ऑप्शंस भी देखने मिलते हैं, जहाँ पे उन्होंने डेडिकेटेड पोर्ट्स इसमें प्रोवाइड किए। एंड यस, जो Android TV स्टिक है ना, उसे भी आपको इसके अंदर माउंट करना है। उसे कैसे माउंट करना है उसे हम थोड़ी टाइम में यहाँ पे चेकआउट करेंगे। अभी हम बढ़ते हैं डायरेक्टली इसके प्रोजेक्शन एरिया की तरफ। तो यहाँ पे आगे की तरफ आपको वो एक्चुअल प्रोजेक्शन एरिया देखने मिलता है, जहाँ पे उन्होंने मेन प्रोजेक्शन लेंस प्रोवाइड किया है। एंड उसी के साइड में यहाँ पे आपको सेंसर्स देखने मिलते हैं। एंड यहाँ पे उन्होंने ऑटो फोकस सेंसर्स प्रोवाइड किया है, ऑटो कीस्टोन सेंसर आपको देखने मिलता है। एंड यस, ऑटो फोकस की हेल्प से यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी इजीली आप यहाँ पे फोकस एडजस्ट कर सकते हो। मैन्युअली आपको एडजस्ट करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाता है। एंड उसी के साथ यहाँ पे जो ऑटो कीस्टोन करेक्शन है ना, उसकी हेल्प से अगर यहाँ पे आप प्रोजेक्शन का एंगल चेंज कर रहे हो तो आप देख सकते हो यहाँ पे सिक्सटीन इस टू नाइन के रेशियो में ऑटोमेटिकली जो कीस्टोन है वो एडजस्ट हो जाता है। एंड यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से आप इसमें कंटेंट एंजॉय कर सकते हो। सो गाइस, जो ऑटो फोकस है या फिर जो ऑटो कीस्टोन करेक्शन है ना, वो यहाँ पे आपको बहुत ही अमेजिंग देखने मिलता है। यहाँ पे प्रोजेक्शन साइज को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो 30 इंच से लेके 100 इंच तक आप बहुत ही इजीली इसमें प्रोजेक्ट कर सकते हो। एंड इसका जो आउटपुट नेटिव रेजोल्यूशन है वो है 720p का। एंड यहाँ पे आप 4K कंटेंट तक भी इसके अंदर स्ट्रीम कर सकते हो। एंड गाइस, एक Projector में ना ब्राइटनेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। एंड इसके अंदर आपको 300 ANSI lumens का ब्राइटनेस देखने मिलता है, जो बहुत ही ज़्यादा एडिक्वेट है। अगर आप इंडोर्स में इसे यूज़ कर रहे हो या फिर थोड़ी बहुत लाइट्स भी टर्न ऑन है, वहाँ पे भी आप इस Projector को बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकते हो। या फिर आउटडोर अगर आप जा रहे हो तो रात के टाइम पे कैंपिंग में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। एंड गाइस, जो प्रोजेक्शन है ना उसके अंदर भी आपको इसमें बहुत ही डिटेल में कलर एक्यूरेसी देखने मिलते हैं। यहाँ पे उन्होंने 97% REC 709 कलर एक्यूरेसी इसके अंदर प्रोवाइड की है, जिसकी हेल्प से जो कलर्स है ना बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको इसके अंदर विजिबल हो जाएंगे। सो गाइस, इन शॉर्ट इसका जो प्रोजेक्शन है ना यहाँ पे आपको ब्राइट, क्रिस्प एंड क्लियर देखने मिलेगा। एंड फिर हम बढ़ते हैं इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की तरफ। तो यहाँ पे ना आपको Android TV स्टिक देखने मिलता है, जिसे हमने थोड़ी टाइम पहले यहाँ पे अनबॉक्स किया। एंड उसे आपको इसके अंदर माउंट करना है। तो यहाँ पे जो साइड पैनल है ना उसे आपको रिमूव करना है। यहाँ पे जो माउंटिंग किट उन्होंने प्रोवाइड की थी ना उसकी हेल्प से। एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो पैनल है वो रिमूव हो जाता है। एंड यहाँ पे आपको एक ग्रूव देखने मिलता है जहाँ पे जो स्टिक है ना उसे एच पोर्ट में यहाँ पे प्लग इन करना है एंड साइड में यहाँ पे उन्होंने माइक्रो यूएसबी केबल भी प्रोवाइड किए जिसकी हेल्प से ये डायरेक्टली पावर ऑन हो जाता है। एंड गाइस माउंटिंग करने के बाद यहाँ पे जो ऊपर का सरफेस है ना, कुछ इस तरीके से बस आपको प्रेस करना है एंड यहाँ पे ये लॉक हो जाता है। सो गाइस ये जो माउंटिंग मैकेनिज्म उन्होंने प्रोवाइड किया ना, पर्सनली यहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छी लगी, क्योंकि बाहर भी उन्होंने एक एचडीएमआई पोर्ट प्रोवाइड किया है तो वहाँ पे आपको प्लग इन करने की ज़रूरत नहीं। आप अंदर जो बिल्ट इन एचडीएमआई पोर्ट उन्होंने प्रोवाइड किया है, जो प्रोजेक्टर के अंदर ही कंप्लीटली सील हो जाता है, उसके अंदर वहाँ पे आपको इंसर्ट करना है। एंड यस, यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ तो Android TV OS आपको देखने मिलता है, जो यहाँ पे बेस्ड है एंड्रॉयड 9 पे। एंड यहाँ पे जो इसका यूआई है ना, आपको सिमिलर देखने मिलता है Android TV OS जैसे ही, जहाँ पे उन्होंने ढेर सारे प्री लोडेड एप्लीकेशंस इसके अंदर प्रोवाइड किए। एंड अगर यहाँ पे आपको एडिशनल एप्लीकेशंस डाउनलोड करना है तो आप प्ले स्टोर की हेल्प से भी यहाँ पे एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हो। स्टोरेज को लेके अगर मैं बात करूँ ना तो सिक्सटीन जी बी का स्टोरेज उन्होंने प्रोवाइड किया है एंड टू जी बी का रैम आपको देखने मिलता है, जो बहुत ही ज़्यादा सफिशिएंट है गाइज आपके एप्लीकेशंस डाउनलोड करने के लिए एंड उन्हें रन करने के लिए। एंड यस गाइज, यहाँ पे हमने ना इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर की हेल्प से कंटेंट भी वॉच किया। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने Amazon Prime Videos को इसमें टेस्ट किया था, बहुत ही स्मूथली यहाँ पे प्राइम वीडियोस इसमें वर्क कर रहा था। एंड प्राइम वीडियोस पे यहाँ पे आप एच डी कंटेंट बहुत ही आसानी से वॉच कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे हमने यूट्यूब को भी टर्न ऑन किया था, यूट्यूब भी यहाँ पे बटरी स्मूथ चल रहा था। एंड यस, यूट्यूब पे यहाँ पे आप देख सकते हो, आप इसमें अप टू फोर के कंटेंट भी स्ट्रीम कर सकते हो। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स का यहाँ पे मजा ले सकते हो, क्योंकि full fledged Android TV OS आपको देखने मिलता है। एंड यस, यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ सेटिंग्स की। तो जब भी आप यहाँ पे प्रोजेक्शन कर रहे हो, यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से इसका ब्राइटनेस यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको पिक्चर मोड का भी सेटिंग देखने मिलता है, जहाँ पे उन्होंने bright, living room, sports, cinema, day light जैसे पिक्चर मोड्स इसमें प्रोवाइड किए। फिर आपको देखने मिलता है साउंड सेटिंग्स एंड यहाँ पे उन्होंने standard, music, game and sports के ऑप्शन प्रोवाइड किए। एंड नीचे की तरफ यहाँ पे आपको जनरल सेटिंग्स देखने मिलते हैं, जहाँ पे आप picture, focus, low power mode and system settings भी कर सकते हो। सो गाइस सेटिंग वाइज यहाँ पे आपको ढेर सारे कस्टमाइजेशंस देखने मिलते हैं। एंड यस, आप रिमोट कंट्रोल की हेल्प से भी यहाँ पे सेटिंग कर सकते हो। प्लस गाइस रिमोट कंट्रोल के ऊपर आपको ऑटो कीस्टोन एडजस्टमेंट का ऑप्शन देखने मिलता है, ऑटो फोकस का भी ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। रिमोट वाला पार्ट हम थोड़े टाइम में यहाँ पे चेकआउट करेंगे। एंड अभी हम बढ़ते हैं इसके स्पीकर सेटअप की तरफ। तो यहाँ पे आपको 2.1 सराउंड साउंड स्पीकर उन्होंने प्रोवाइड किया है, जहाँ पे आपको साइड में 4 वॉट्स के डुअल स्पीकर सेटअप देखने मिलते हैं। एंड यहाँ पे जो प्रोजेक्टर का बैक साइड है वहाँ पे उन्होंने 8 वॉट्स का सब वूफर भी प्रोवाइड किया है। सो गाइस जो साउंड आउटपुट है ना, जितना हमने यहाँ पे कंटेंट वॉच किया, बहुत ही अमेजिंग निकल के आता है। एंड यस, यहाँ पे मैं एक सैम्पल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी साउंड क्वालिटी को।
Viens juste, on part loin. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous.
Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin.
So guys, जो साउंड वाला पार्ट है ना, यहाँ पे आपको बहुत ही अमेजिंग सुनने मिलेगा। यहाँ पे जो ट्रेबल वाला पार्ट है या फिर जो बेस वाला पार्ट है ना, आपको परफेक्टली सुनने मिलेगा। एंड यस, यहाँ पे आप इस पर्टिकुलर Projector को एज अ ब्लूटूथ स्पीकर भी यूज़ कर सकते हो। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको ब्लूटूथ का बटन देखने मिलता है, बस आपको उसके ऊपर क्लिक करना है एंड डायरेक्टली आप देख सकते हो यहाँ पे ये ब्लूटूथ स्पीकर में कन्वर्ट हो चुका है। एंड यस, आप ब्लूटूथ स्पीकर के तौर पे भी इसे यूज़ कर सकते हो। एंड गाइज, अभी हम बढ़ते हैं इसमें कास्टिंग की तरफ। सो ऑन द गो अगर आप कंटेंट यहाँ पे एंजॉय कर रहे हो, आपके फ़ोन में से कुछ कंटेंट आपको शेयर करना है Projector पे, तो वो भी आप यहाँ पे बहुत ही ईजिली कर सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने आईफोन हमारा इसके अंदर कास्ट किया है, बहुत ही स्मूथली यहाँ पे जो आईफोन है वो कास्ट होता है। उसी के साथ यहाँ पे जो मैक मिनी है उसे भी हमने कास्ट किया था इस पर्टिकुलर Projector पे। एंड यहाँ पे जो मैक मिनी की कास्टिंग है ना, वो भी बहुत ही स्मूथली निकल के आती है। सो गाइस, कुछ इस तरीके से आप आपका एंड्रॉयड फ़ोन, आईफोन या फिर जो आपका लैपटॉप है ना, उसे भी आप बहुत ही इजीली इसके अंदर कास्ट कर सकते हो। एंड अभी हम बात करेंगे इसके बिल्ट इन गेमिंग के बारे में। जी हाँ गाइस, इसके अंदर आप बिल्ट इन गेमिंग भी कर सकते हो, क्योंकि Android TV OS provide किया है तो प्ले स्टोर की हेल्प से यहाँ पे हमने एसफॉल्ट 8 जो गेम है ना, उसे हमने डाउनलोड किया था। एंड उसे खेलने के लिए आपको एक ब्लूटूथ गेम पैड की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे हमने ब्लूटूथ की हेल्प से जो गेम पैड है उसे कनेक्ट किया था। एंड यहाँ पे गाइस जो प्रोजेक्शन है ना, हम लोग ने सरफेस पे रखा था, मतलब जो फ्लोर होता है उसके ऊपर हमने प्रोजेक्ट किया था। एंड लिटरली मैं नीचे बैठ के यहाँ पे गेम्स का मज़ा ले रहा था। बहुत ही स्मूथली गाइस यहाँ पे जो गेम है वो चल रहा था, एसफॉल्ट 8 गेम। कोई भी लैग इस पर्टिकुलर गेम में हमें महसूस नहीं हुआ। ब्लूटूथ गेम पैड की हेल्प से भी बहुत ही रिस्पॉन्सिबली आप इसमें गेम्स खेल सकते हो। एंड गाइस, बेसिक गेम को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे बीच बगी रेसिंग गेम को भी हमने डाउनलोड किया था। And beach buggy racing game को आप डायरेक्टली रिमोट कंट्रोल की हेल्प से यहाँ पे खेल सकते हो। एंड गाइस, बट ऑब्वियस यहाँ पे जो बेसिक गेम्स होते हैं ना, उसके अंदर भी आपको कोई भी लैग महसूस नहीं होगा। तो गाइस, यहाँ पे जैसे आपने देखा, मतलब लिटरली फ्लोर के ऊपर प्रोजेक्ट करके यहाँ पे हमने गेम्स खेले, प्लस आप सीलिंग के ऊपर भी प्रोजेक्शन कर सकते हो। आपके कंफर्ट के हिसाब से आप यहाँ पे प्रोजेक्शन एरिया सेलेक्ट करके इसमें गेमिंग का भी मजा ले सकते हो। सो गाइस, अब तक तो हमने बात की इसके बिल्ट इन ऑपरेटिंग सिस्टम की, बट गाइस यहाँ पे अगर आपका लैपटॉप आपको प्रोजेक्ट करना है विद HDMI cable, तो उसे भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने HDMI की हेल्प से यहाँ पे लैपटॉप को कनेक्ट किया है एंड लैपटॉप यहाँ पे बहुत ही अमेजिंगली प्रोजेक्ट हो जाता है। एंड गाइस, यहाँ पे अगर आपको फायर टीवी स्टिक भी इसके अंदर ऐड करना है ना, तो जो साइड वाला HDMI port है ना, उसकी हेल्प से यहाँ पे आप फायर स्टिक को भी इसमें ऐड कर सकते हो एंड फायर TV OS का भी यहाँ पे मजा ले सकते हो। एंड अभी हम बढ़ते हैं इसके रिमोट कंट्रोल की तरफ। तो यहाँ पे आपको बहुत ही स्लीक रिमोट कंट्रोल देखने मिलता है। एंड यहाँ पे उन्होंने शॉर्टकट कीज प्रोवाइड किए हैं, जहाँ पे आपको auto focus, auto keystone correction plus Amazon Prime videos का भी शॉर्टकट की आपको देखने मिलता है। एंड गाइस, ये एक ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल है जिसके अंदर आपको बिल्ट इन माइक देखने मिलता है। तो यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट का बटन देखने मिलता है, जिसकी हेल्प से यहाँ पे डायरेक्टली आप गूगल असिस्टेंट में जो चीज़ चाहिए उसे सर्च कर सकते हो कुछ इस तरीके से। What's the temperature outside?
The temperature in Navi Mumbai right now is 32 degrees.
Who is tech unboxing?
Abhijit Desai. According to Hindustan Times, meet Abhijit Desai of Tech Unboxing, a dedicated channel for unboxing gadgets from popular brands.
And guys अभी हम आते हैं इसके सबसे क्रूशियल एस्पेक्ट की तरफ। गाइस एक portable projector है तो इसके अंदर आपको बिल्ट इन बैटरी देखने मिलती है। एंड यस गाइस यहाँ पे अगर मैं इसे फुल्ली चार्ज करूँ ना तो रफली 2.5 आवर्स तक मैं इसे यूज़ कर सकता हूँ। इन शॉर्ट अगर मैं बताऊँ तो एक पूरी मूवी आप इसके ऊपर वॉच कर सकते हो सिंगल चार्ज पे। एंड यहाँ पे चार्जिंग खत्म होती आप पावर ब्रिक की हेल्प से इसे चार्ज कर सकते हो, या फिर ऑन द गो अगर आपके पास 45 वॉट्स का या फिर उससे भी ज़्यादा वाला पावर बैंक है तो उसकी हेल्प से भी आप इसे ईजिली चार्ज कर सकते हो। मेरी केस में यहाँ पे जो Xiaomi का हाइपरसोनिक पावर बैंक है ना, उसकी हेल्प से मैंने इसे चार्ज किया था एंड बहुत ही अमेजिंगली यहाँ पे ये चार्जिंग पे प्लग इन हो जाता है। सो गाइस यहाँ पे अगर मैं फाइनल कंक्लूजन दूँ ना BenQ के GV30 projector के बारे में, गाइस इसे मैं एक फुल फ्लेजेड प्रोजेक्टर बोल सकता हूँ। पोर्टेबल है, बिल्ट इन बैटरी आपको देखने मिलती है, स्पीकर सेटअप भी बहुत ही अमेजिंग है, कोई भी एक्सटर्नल स्पीकर सेटअप की यहाँ पे आपको ज़रूरत नहीं है। एंड येस यहाँ पे आप 100 इंच तक इसमें प्रोजेक्ट कर सकते हो, built in Android TV OS देखने मिलता है। गाइस ढेर सारे फीचर्स है, मार्केट में आपको कई सारे प्रोजेक्टर्स देखने मिलेंगे, बट गाइस इतने सारे फीचर्स उनके अंदर आपको देखने नहीं मिलेंगे। स्पेशली जो इसका ऑटो फोकस वाला फीचर है ना, यहाँ पे पर्सनली मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। एंड अभी हम बात करेंगे इसके प्राइसिंग के बारे में। तो यहाँ पे ये जो प्रोजेक्टर है आपको रफली अवेलेबल मिल जाएगा 50,000 से लेके 55,000 के प्राइस ब्रैकेट के अंदर। गाइस प्राइसिंग थोड़ी बहुत यहाँ पे फ्लक्चुएट होती रहती है। सो गाइस लिंक जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा, ज़रूर जाके चेकआउट कीजिए। एंड यहाँ पे आपको वारंटी भी देखने मिलते हैं। गाइस 2 इयर्स की वारंटी उन्होंने प्रोवाइड की है, जो शायद ही ऐसी कोई प्रोजेक्टर ब्रांड है जो आपको मार्केट में 2 इयर्स की वारंटी प्रोवाइड करेगी। प्लस गाइस इसका जो एलईडी लाइट प्रोजेक्शन सोर्स है ना, उसके साथ भी आपको 2 साल की वारंटी देखने मिलते हैं। तो ऐसे भी आपको 2 साल की वारंटी देखने मिल रही है। लाइट सोर्स है उसमें भी उन्होंने 2 साल की वारंटी प्रोवाइड की है, या फिर 2000 आवर्स का प्रोजेक्शन टाइम आप कंसिडर कर सकते हो। सो गाइस जरूर चेकआउट कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। एंड गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड Unboxing के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।